नमस्कार दोस्तों, PcMobiTech के एक और नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं Wright WR microphone stand का Unboxing and review. Video शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो बिना कोई देरी किए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों मैंने Wright WR thirty five microphone stand को amazon पर ऑर्डर किया था, जो अब मेरे पास आ चुका है। ये मुझे करीब 399 रुपीज़ का मिला था। इसकी पैकेजिंग को देखते हुए मुझे ऐसा लग रहा है कि अंदर से ये बिल्कुल डैमेज हो चुका होगा। मेन बॉक्स कुछ इस तरह का दिखता है। इसको ओपन करके देखते हैं कि अंदर कुछ बचा भी है कि नहीं। ओ भाई, ये तो बहुत सॉलिड है। बॉक्स को देखकर ऐसा लग रहा था कि पूरी तरह से डैमेज हो गया होगा, लेकिन जैसा आप देख सकते हो कि ये पूरी तरह से ठीक है। चलिए अब बॉक्स में आपको क्या-क्या मिलता है उसके बारे में जान लेते हैं। इसमें आपको एक स्टैंड होल्डर, माइक होल्डर और स्टैंड मिल जाता है। स्टैंड की क्वालिटी कैसी है इसे इसी बात से समझ सकते हैं कि जब इसने ट्रैवलिंग और शिपिंग का प्रेशर संभाल लिया तो क्वालिटी खराब हो ही नहीं सकती। ये स्टैंड होल्डर है। इसमें कुछ इस तरह से स्टैंड को लगाकर अपनी टेबल में कस सकते हैं। माइक होल्डर प्लास्टिक से बना है जो कुछ इस तरह से स्टैंड के आगे वाली साइड में लगा सकते हैं। स्टैंड काफ़ी फ्लेक्सिबल है। स्टैंड एक जगह पर ही फिक्स रहे उसके लिए इसमें स्विचेस हैं जिनको टाइट करने के बाद माइक एक जगह स्टेबल हो जाता है। चलिए इसको अब टेबल में लगाकर देखते हैं। सबसे पहले स्टैंड होल्डर को टेबल में लगाना होता है। टेबल में कुछ इस तरह से लगाकर इसको कस देते हैं। स्टैंड के निचले वाले हिस्से को होल में लगाकर इस स्क्रू स्विच को घुमाकर कस सकते हैं। अब स्टैंड तैयार है और ये काफ़ी फ्लेक्सिबल है। इसकी पोजीशन अपने हिसाब से एडजस्ट करने के बाद स्क्रू टाइट कर सकते हैं। अब माइक को स्टैंड में लगाकर देख लेते हैं। दोस्तों मेरे पास श्योर का S V one hundred mic है, इसी को इस स्टैंड पर ट्राई करके देखते हैं। अब आप देख सकते हैं कि माइक को स्टैंड पर लगाने के बाद कैसा लुक आता है। मुझे यह स्टैंड पैसा वसूल लगा। अगर आपको यह स्टैंड चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो फिर इसी के साथ भी इस वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।